Hello everyone, आज है 28 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड के बारे में, जिसको हम IEX के नाम से भी जानते हैं। और देखा जाए तो ये एक मोनोपोली स्टॉक है, लेकिन कुछ खबरें ऐसी भी आ रही है कि भैया इसकी मोनोपोली जो है वो खतरे में है। और वीडियो में हम उस सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखो, पिछले कुछ महीनों में या कह लो कि एक पिछले 2 सालों में जो पावर सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनियां थी उसने आग पकड़ी हुई थी। लेकिन बाद में अगर हम स्पेशली मैं इंडियन एनर्जी की मैं बात करूँ, IEX की बात करूँ, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिली है और गिरावट भी देखने को मिली है। एक महीने में 3.5% का ग्रोथ ज़रूर है। हालांकि बाजार अच्छे मूड में था तो ये भी 150 से 172 तक गया, लेकिन एक ही झटके में टूट गया। अभी अगर हम देखें तो एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में यहाँ पर 9.5% का ग्रोथ है, लेकिन 295 तक गया था ये, 145 से 295 तक गया था। उसके बाद टूटा, बाउंस बैक भी किया दोबारा से, लेकिन उसके बाद लगातार टूटता जा रहा है ये। इवन मैं 3 साल का अगर आपको ग्राफ दिखाऊं तो एक बहुत बड़ी रफ्तार हमने देखी। आप देखिए 38 रुपीज़ का शेयर था ये, 38 रुपीज़ का, 40 रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था ये 2020 जब कोविड आया था। उसके बाद जो राइज हमने देखा 300 के करीब पहुंचा था ये, 300 के करीब। उसके बाद से ये लगातार टूट रहा है। देखो, यही वाले ग्राफ हमको देखने को कई सारी पावर कंपनियों में देखने को मिले जरूर है, लेकिन वहां पर इतनी बड़ी गिरावट नहीं देखने को मिल रही थी, लेकिन यहाँ पर ज़रूर है, क्योंकि देखो इनकी मोनोपोली पर भी खतरा है और डेफिनेटली जो वॉल्यूम बढ़ रहे थे, मतलब जो कंजम्पशन बढ़ रहा था, तो फ़ायदा इनका हो ही रहा था और डेफिनेटली तेज़ी देखने को मिली भी सही। यहाँ पर जो सबसे बड़ी खबर यहाँ पर यह है कि इनका जो मोनोपोली मॉडल जो है वो कहीं ना कहीं एक खतरे की तरफ जा रहा है, क्योंकि नए कंपटीटर्स एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं, मोनोपोली खत्म हो सकती है। यहाँ पर अगर आप देखिए तो India's largest power exchange Indian Energy Exchange remain in focus as a new competitor is expected to enter the market. नए कंपटीटर आ सकते हैं भैया यहाँ पर। PTC, BSE, ICICI led the third power exchange, the Hindustan Power Exchange by the end of this month. तो यहाँ पर वही है कि भैया और पावर एक्सचेंजेस आ सकते हैं। PTC has relationship with state electricity board and it can leverage that to move volume to the new exchanges, thereby removing the near monopoly status of IEX. तो देखो PTC जो है वो कहीं ना कहीं इनका जो मोनोपोली स्टेटस है वो छीन सकता है, and this will have an impact on two things.
टैरिफ पे इंपैक्ट पड़ेगा और वॉल्यूम्स पे इंपैक्ट पड़ता नजर आएगा। Volume growth is at risk as biggest challenge for the growth are 25 years long power purchase agreement and this limit the addressable market for exchange. तो ये सारी चीज़ें आपको समझनी होगी। इसके अलावा डेफिनेटली कंपनी मोनोपोली स्टॉक ज़रूर था, इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया भी था। इवन अगर हम बात करें जाए IEX की, अगर स्पेसिफिकली हम बात करें तो it account for 95% of short term electricity contract trade over the exchanges and it's a virtual monopoly कह सकते हो आप इसको। और यहाँ पर पिछले 5 सालों में जो इनका रेवेन्यू ग्रोथ है वो 16% के आसपास रहा है CAGR अगर हम देखें तो। हाउएवर जो नेट प्रॉफिट है वो 21% के आसपास रहा ज़रूर है और इंक्रीजिंग ज़रूर आया था यहाँ पर। और इवन अगर आप देखो तो 29.2% rise in electricity volume was the main reason for the robust performance. देखो भैया, बिजली की जो कहते हैं डिमांड बढ़ रही है। मिड कैप शेयर जरूर है, 14,000 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। और देखो पहली चीज जो गिरावट है वो इंडिकेट ये कर रही है, पहली चीज कि ये रुकी नहीं है, ये और जा सकती है नीचे, क्योंकि कहीं पर भी सपोर्ट नजर नहीं आ रहा है, कहीं पर भी ऐसा नहीं लगा थोड़ा बहुत कंसोलिडेट कर रहा है। ये टूटता गया, थोड़ा बहुत बाउंस बैक भी आया, उससे ज्यादा टूट गया, अभी भी कंसोलिडेट नहीं कर रहा है और आने वाले दिन में शायद बाजार और गिरावट दिखा सकता है। यहाँ पर इनका लास्ट क्वार्टर का जो रिजल्ट था वो अच्छा नहीं था। 98 करोड़ का इनका रेवेन्यू था जून क्वार्टर में, जबकि इससे पहले के मार्च क्वार्टर में 112 करोड़ का रेवेन्यू था, मतलब 12% की गिरावट थी रेवेन्यू में। और सबसे ज़्यादा गिरावट थी इनके प्रॉफिट्स में। प्रॉफिट था 69 करोड़ का, जो इससे पहले 88 करोड़ था, मतलब 22% की गिरावट इनके प्रॉफिट में देखने को मिल रही है। IEX की अगर हम बात करने जाए तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि according to money control user 8% लोग कह रहे हैं कि बेचो, 92% लोग कह रहे हैं कि खरीदारी करो। कंपनी में डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो कंपनी से जुड़े लोगों ने फाइनेंशियल ईयर इस मतलब 2022 में खरीदारी करी है। समीर प्रकाश जो है वो डेजिग्नेटेड पर्सन है, इन्होंने भैया खरीदारी करी थी 30 जून को, 60,000 शेयर खरीदे थे। इससे पहले मार्च में भी 30,000 शेयर खरीदे गए थे अमित कुमार की तरफ से। फरवरी में भी अमित कुमार ने 30,000 शेयर और खरीदे थे यहाँ पर। इतना ही नहीं, कंपनी के रेवेन्यू लगातार बढ़ते जाते हुए हमें नजर आए, लेकिन अभी रेवेन्यू कम होंगे क्योंकि पहले ही क्वार्टर में जो इनका रेवेन्यू हुआ है वो 98 करोड़ का हुआ है, जो कि कम है। 98 करोड़ का हुआ है जो कि कम इसीलिए भी है क्योंकि इससे पहले 431 करोड़ का इनका रेवेन्यू था, जो कि मतलब एवरेज कम ही दिखा रहा है। प्रॉफिट भी अगर हम देखें तो बहुत, बहुत अच्छे प्रॉफिट थे यार इनके, 165 करोड़, 175 करोड़, 205 करोड़, 307 करोड़, लेकिन इस बार प्रॉफिट हुआ है 70 करोड़ का, जो कि देखा जाए तो 300 करोड़ से भी कम है ये एवरेज अगर हम निकालते हैं तो डेफिनेटली सही चीज़ तो नहीं है। खरीदारी करने का सही मौका है, कोई शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। डिविडेंड की बात की तो अट्रैक्टिव डिविडेंड पे नहीं कर रहा है ये।
अगर हम डिविडेंड की बात करें तो 1 रुपये का इन्होंने डिविडेंड पे किया था अगस्त में, और फेब में भी 1 रुपये का ही था। इससे पहले 2 बार पे किया था जो कि अच्छा था, ठीक है, पिछले साल 2.5 रुपये का और 1.5 रुपये का, मतलब 4 रुपये का डिविडेंड पिछले साल पे किया था। इस बार 1-1 रुपये मतलब 2 रुपये का डिविडेंड पे किया है। IEX 46 का पी है, डेफिनेटली महंगा पी है क्योंकि सेक्टर पी 30 के आसपास है, तो करेक्शन का इंतजार थोड़ा बहुत करना चाहिए। थोड़ा और नीचे की तरफ जाता है तो मौके बन सकते हैं। और बाजार में जैसे कि अभी से खबर आना शुरू हो चुकी है कि मंडे को जब बाजार खुलेगा तो गिरावट देखने को मिलेगी, और डेफिनेटली यहाँ पर भी वो गिरावट आप देख सकेंगे। 42% एनालिस्ट कह रहे हैं कि खरीदारी करो। और शेयर होल्डिंग की अगर हम बात करने जाए तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर एज सच यहाँ पर है नहीं, 15.20% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है, 6.45 डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, 20.77 FILs के पास है, 57.58 रिटेल एंड अदर्स के पास है। उसमें से रिटेल इन्वेस्टर के पास 35.66% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। देखो, मैं इस कंपनी को चूज नहीं करूंगा लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि मुझे लगता है कि आने वाले दौर में इनका जो मोनोपोली वाला जो स्टेटस है वो ज़्यादा दिनों तक रहेगा नहीं। डेफिनेटली कंपनी की जो मोनोपोली है वो आज नहीं तो कल धीरे धीरे ख़त्म होती जाएगी। और अगर मैं एक चीज़ यहाँ पर ये भी नोटिस करूँ तो ये लगातार अभी टूट रहा है, तो डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी हमें देखने को मिल रही है, कहीं पर भी सपोर्ट बनता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। तो अभी के लिए अवॉइड करिए जब तक एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कहीं पर बनता नहीं है। और बाज़ार वैसे भी थोड़े अच्छे मूड में नहीं है, तो जाहिर सी बात है ऐसे शेयर से बेटर है कि आप अच्छी कंपनी के शेयर चुनें जहां पर रिस्क ना हो और रिवॉर्ड ज़्यादा हो। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और IEX के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.